राम टहल चौधरी अब कांग्रेस के हो गए हैं। राम टहल चौधरी से जानना चाहूंगा कि चौधरी जी, रांची लोकसभा सीट से क्या आप चुनाव लड़ रहे हैं? कांग्रेस आपको उम्मीदवार अपना बना रही है, क्या आश्वासन मिला है?
देखिए, सभी जानते हैं, हम तो पाँच साल किसी पार्टी में नहीं गए, हर पार्टी वाले लोग आए। हम कहे यार सोच समझ करके हम जाएंगे, चूँकि अब इच्छा भी नहीं होती है, जो गंदगी है, जो हम लोगों ने राजनीति किया और आज के राजनीति में आसमान ज़मीन का अंतर, इसे इच्छा भी नहीं करती है। अगर सम्मानजनक, चूँकि यहाँ तो तीन चार पार्टी का ही है, भाजपा है, कांग्रेस है, झारखंड है, आंसू है, यही है। हमको एक सम्मानजनक कहीं अगर दो गठबंधन तो वही है, तो गठबंधन बीजेपी का तो छोड़ दीजिए गठबंधन, अब रहा इंडिया गठबंधन, हम कहीं वहाँ से अगर हमको सम्मान जगह जगह मिलेगा तो जाएंगे। तो इसी पर कांग्रेस के और हर दल के लोग और आम जनता में ये था कि आप कहीं से लड़िए, किसी भी हालत में लड़िए। ये पाँच साल में लोग बड़ी दुखी हुए।
बिल्कुल सही बात है, लेकिन चौधरी जी ये जानना चाहूँगा कि क्या कांग्रेस की तरफ से आपको आश्वासन मिला है कि रांची लोकसभा सीट आपको कांग्रेस लड़ाना चाहेगी?
देखिए, तो अब राष्ट्रीय पार्टी है, इन लोग का अपना डिसीजन है, मगर हम क्यों ज्वाइन किए हैं सब जानते हैं और उनके सारे लोग जानते हैं, कांग्रेस के लोग। हमको कहा गया कि अगर आप छः महीना पहले साल महीना आप अगर कांग्रेस में आना चाहेंगे तो हम लोग आपकी बात बढ़ाएंगे। हम कहे अगर पॉजिटिव होगा तो हम जाएंगे।
यानी पॉजिटिव कुछ दिखाई पड़ रहा है। हालांकि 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 आपने लगातार प्रतिद्वंद्विता की है सुबोध कांत सहाय से, वो भी एक बड़ा नाम है, वो भी यहाँ से लोकसभा में आपके इतर कभी जीतते रहे हैं, दूसरी तरफ वो हारते भी आपसे रहे हैं। तो सुबोध कांत भी आपके लिए प्रत्याशी को लेकर के एक बड़ी चुनौती है, कैसे साधिएगा आला कमान को?
हम किसी के यहाँ साधने वाले नहीं हैं, जिनको वो दिल्ली में बैठे हुए हैं। हमने तो ज्वाइन किया, रांची चला है। मैं खुशामद की राजनीति न किया हूँ, भाजपा में भी थे, हम कभी टिकट मांगने नहीं गए। आपको वो स्वयं दिए कि कौन सीट निकलेगा।
कांग्रेस में भी यही होगा।
कांग्रेस में भी हमने कहा आप देखिए, आप व्यक्ति मत देखिए, सीट कौन निकालेगा वो आप देखिए और निर्णय लीजिए। हमको स्वीकार है, हमको कोई शौक नहीं चुनाव लड़ने। हम चाहते हैं कि सीट यहाँ इंडिया का निकले, मेरा यही सोच है।
चलिए, अगर मान लीजिए सुबोध कांत को टिकट मिल जाता है तो क्या उनको आप सपोर्ट करेंगे?
सवाल ही नहीं उठता है। वैसा अगर होगा तो फिर हम विचार करेंगे क्या करना है, नहीं करना है।
अपने निर्णय पर विचार करेंगे। लेकिन एक बात जरूर हम जानना चाहेंगे रामटहल चौधरी जी से कि कल के चुनाव का जो खर्च है और आज के चुनाव का जो खर्च है ये काफ़ी बढ़ा हुआ नजर आ रहा है। कैसे एक जनता की सेवा करने का मंसूबा रखने वाले लोग कैसे चुनाव लड़ेंगे, पैसे कहां से लाएंगे?
देखिए, मैं कभी भी पैसे के बल पर चुनाव नहीं लड़ा। जब भी चुनाव लड़ा, हर व्यक्ति जहाँ उचित हुआ वहाँ पैसा खर्च हुआ, बहुत खर्ची सब गाड़ी घोड़ा होता है, मगर जिस तरह से गंदगी फैलाए हैं लोग चुनाव में, अब नाम लेंगे तो अभी ठीक नहीं है। जो लोग पैसे के बल पर चुनाव लड़ते हैं, अगर पैसा नहीं रहे तो उनके साथ एक आदमी नहीं रहेगा, मगर पैसे पर सब ये करते हैं, पेड वर्कर रखे हुए हैं, हम लोग वो नहीं करते हैं। हम जनता के बल पर और हर समाज हर वर्ग के लोगों का जो सहयोग आशीर्वाद मिला उस पर चुनाव लड़ते रहे और जीतते रहे हैं। और हमारा जो चुनाव खर्च होता था, लोग कहते थे तो लोग को विश्वास नहीं होता था दिल्ली में कि इतना कम खर्चे में कैसे आप चुनाव लड़ रहे हैं। हम कहे हम लड़ते हैं। तो मेरा अभी है और लोगों का भाड़े का आदमी है, मेरा हर वर्ग और हर समाज और हर पॉलिटिकल पार्टी के लोगों का जो सम्मान और इज्जत मिला है, ये किसी को पैसे के बल पर नहीं मिल सकता है, चाहे रामटहल चौधरी पद में रहे या न रहे। और हमारे घर में आया तो हम किसी को नहीं पूछा कौन जाति कौन पार्टी, हमारे यहाँ जो भी आया सबके काम किए, इसलिए हम हमको सभी में मान सम्मान है। तो इसलिए अभी गांव-गांव मेरा आदमी है हर वर्ग समाज में, और वो खुद को अपने तैयार हैं कि आप आपको खाली टिकट लेके आइए, बाकी चीज़ हम लोग समझ लेंगे, आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।
जी बिल्कुल सही बात है, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये भरोसा रांची लोकसभा सीट के जो भी क्षेत्र की जनता है उन्होंने रामटहल चौधरी को दिया है। और रामटहल चौधरी जी ने भी दो टूक में कहा है कि यदि सुबोधकांत सहाय को टिकट मिलेगा तो ये बेमानी होगी। मुझे एक भरोसे के साथ कांग्रेस में लाया गया है और मैं क्षेत्र का नेतृत्व जनता की चाह पर, उनकी मांग पर फिर से करने को तैयार हूं। लेकिन देखना दिलचस्प होगा कि आखिर कांग्रेस अपना पट्टा कब खोलती है और कांग्रेस जब अपना पत्ता खोलेगी तब उस दिशा में चेहरा लोकसभा का इंडिया गठबंधन का आखिर कौन होता है। कैमरा पर्सन सुरेंद्र प्रसाद के साथ ब्रजेश राय, samachar plus ranchi.